उत्तर प्रदेश में शुक्रवार को जुमे की नमाज शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हो गई इसमें एहम भूमिका धर्मगुरुओं और पुलिस की रही इससे पहले दो शुक्रवार को प्रदेश के कई जिलों में हुए बवाल को लेकर तीसरे शुक्रवार यानि के जुमे की नमाज को अदा कराने के लिए प्रशासन को चुनोती थी जुमे की नमाज को कानपूर, प्रयाग राज, आग्रा और लखनव समेत कई शहरों में सुभा से ही स्थानिय पुलिस अधिकारियों की नजर समवेदन शीर क्षेत्रों पर थी दोपहर को जुमे की नमाज के लिए मस्जिदों पर जुटे लोगों से पुलिस ने शान्ती की अपील भी की थी बावजूद इसके मस्जिदों के पास एहतियात्न पुलिस बल तैनात किया गया